हेलो एब्रीवन आज हम जो है विसल ब्लोईंग के टॉपिक को ही आगे कंटिन्यू करेंगे और इसमें जो है हम दो टॉपिक्स जो है आज फ्लेयर करेंगे फ्रस्ट टॉपिक है आपका कंपोनेंट्स ओफ विसल ब्लोईंग पॉलिसी की होने चाहिए फ्रस्ट कंपोनेंट आ रहे है आपका पर्पस कि जब भी किसी कंपनी के दोरा विसल ब्लोईंग पॉलिसी बनाई जाती है तो उसका purpose बिल्कुल clear होना चाहिए या उसमें लिखी हुई statements बिल्कुल clear होने चाहिए ताकि जो whistleblower है उसको maximum protection मिल सके उसको किसी तरह का risk जो है उसकी security के साथ किसी तरह का risk उसे ना उठाना पड़े तो clear cut information जो है आपकी whistleblowing policy में होनी चाहिए सेकेंड आगे आपका establishment of review system कि एक whistleblowing policy में ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो employee whistleblowing करना चाहता है वो अपने superior को information report करें ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए एक अच्छी whistleblowing policy में बल्कि एक अच्छी whistleblowing policy में जो है कुछ ऐसे लोग होने चाहिए जैसे आपका auditors हो सकते हैं यह company secretary हो सकता है जो कि directly board of director के contact में हो ताकि अगर जो है employee जो कि whistleblowing करता है उनके साथ जो उनको report करता है auditor को report करता है तो auditor जो है directly board of directors के साथ जो है contact उस बात को जो है पहुंचा सके थर्ड आगया आपका provision for action कि एक अच्छी whistleblowing में action का provision भी होना चाहिए कि अगर कोई whistleblowing करता है तो किस wrongdoing को लेके वो whistleblowing कर रहा है उसके regarding क्या corrective actions लिये जाएंगे ये whistleblowing policy में clear लिखा होना चाहिए next आगया आपका confidentiality की जादा तर whistleblowing policy में ये clause include किया जाता है कि जो whistleblower है उसकी identity को confidential रखा जाएगा क्यों क्योंकि मैं negative effect already आपको whistleblowing के पढ़ा चुकी हूँ तो एक whistleblower को negative effects को ना जेलना पड़े इसके लिए जो है उसकी identity को open नहीं किया जाता next आगया आपका policy against retaliation retaliation का मतलब होता है कि जिसके खिलाब whistleblowing कर रही है की जा रही है क्या उसके पास इतनी power है कि वो वापिस whistleblower को किसी तरह का risk दे सके तो उसके खिलाफ भी एक अच्छी whistleblowing policy में जो है उसके खिलाफ के action लिए जाएंगे वो भी बताया होना चाहिए कि जिसके खिलाफ whistleblowing की जारी है अगर वो higher rank पे है तो वो तो whistleblower को company से निकाल सकता है मतलब वो बदला एक तरह से retaliation का मतलब होता है बदला लेना तो वो बदला ले सकता है whistleblowing के बाद कि वो company से निकाल सकता है whistleblower को तो उस position का वो unnecessary जो है फाइदा ना उठाए इसके लिए भी policy जो है वहाँ पे होनी चाहिए next component आ गया आपका communication and training कि whistleblowing policy जो बनाई जाती है उस अभी employees को public places पे या employees की emails पे जो है या company की handbook पे जो है उसका publication जो है होना चाहिए ताकि सबको एक तरह से public notice जो है यह होना चाहिए कि company की whistleblowing policy क्या रहेगी जिससे जो है company के employees और ज्यादा encourage जो है होते है और last component आ गया whistleblowers as allies whistleblowing policy जो है उसमें इस तरह की clause होने चाहिए कि whistleblower को जो है सहयोगी तोर पे देखा जाए उसको adversary के तोर ते कि यह company के खिलाफ ही काम कर रहा है ऐसे उसकी position जो है नहीं बनानी चाहिए बल्कि वो company के सहयोग कर रहा है सहयोगी के तोर पे जो है company को सही direction में लेके जा रहा है ऐसी position जो है whistleblower की बनानी चाहिए तो यह थी हमारे whistleblowing policy के क्या main components है next topic जो आज हम करेंगे वो है barriers to internal whistleblowing policy कि whistleblowing policy कई companies तो बना देखी है लेकिन उसको सही ढग से लागू नहीं किया जा सकता कई ऐसे barriers उसके रास्ते में कई कठनाईया आती है कि company अपनी whistleblowing policy को सही ढग से लागू नहीं कर पाती तो वो कठनाईया या वो barriers क्या है lack of trust कि जो employees और employer का relationship होता है उसमें trust का lack होता है employees हमेशा यहीं सोचते हैं कि अगर हम report करेंगे तो employer हमारी बागते जो है trust नहीं करेगा दूसरा अगर employer यह सोचता है कि employee कि किसी चीज की report कर रहा है तो हो सकता है उसका अपना कोई फाइदा हो इस वज़े से वो report कर रहा है तो दोनों में trust का जो है वो issue रहता है next barrier आगया unwillingness of employees कि जादातर employees जो है वो whistle blowing नहीं करना चाहते वो जानते भी है कि company में कुछ misconduct हो रहा है wrong doing हो रही है फिर भी वो whistle blowing नहीं करते क्यों क्योंकि whistle blowing के कई negative effects जो है उनकी life पर पड़ते हैं जैसे financial risk उनको नौकरी से निकाल दिया जाता है social security उनको जेल नहीं पड़ती है तो इन सभी risks को ना उठाने के लिए जो है वो whistle blowing नहीं करते next barrier आ गया misguided union solidarity कि कई जो है whistle blowing policies जो है इस तरीके से बनाई जाती है जो की जैसे labor union है इस तरह की कई unions बनाई होती है company में उनको misguided किया जाता है कि लिखा कुछ और है whistle blowing policy में लेकिन जब actual में reporting की जाती है तो कोई और फैसला जो है उसके खिलाफ ले लिया जाता है जिससे employees भी जो है discourage हो जाते हैं ऐसी whistle blowing policy को देखके next आपका barrier आ गया management is not held to the same standard कि कई बार employees को ऐसा लगता है कि company में misconduct हो रहा है लेकिन वही चीज management को जो है गलत नहीं लगती तो दोनों एक ही standard पे जो है कई बार fit नहीं होते कि employee accordingly कोई misconduct हो रहा है लेकिन management के accordingly उस misconduct को करना जरूरी है company के hit के लिए तो वह same standard जो है follow नहीं होते employer और employee के बीच में next barrier आ गया आपका fear of retaliation retaliation का मतलब मैंने आपको पहले भी बता दिया कि कई बार जो wrongdoer होते हैं जैसे company के वह higher rank पे बैठे होते हैं तो उनको यह power एक तरह से उनके पास power होती है कि वह whistleblower के खिलाफ जो है कोई भी कारेवाही कर सकते हैं तो ऐसी whistleblowing policy अगर है तो भी जो है company के hit में सही नहीं माने जाएगी और last आगे fear of alienation from peers कि इसमें social security का issue जो है वो आता है कि जो peers है means आपके colleagues हैं वो whistleblower को एक तरह से उस पर शक करने के शक करते हैं कि कहीं यह हमारा भी हम कुछ गलत करेंगे तो यह हमारा भी report जो है वो senior तक पहुँचा देगा तो वो उसके साथ जो है socially cut off होना जो है इक तरह से start कर देते हैं तो कोई भी employee socially अपने workplace पे cut out नहीं होना चाहेगा इसलिए वो whistleblowing जो है नहीं करता तो यह कारण थे आपके कि whistleblowing policy जो है वो successful नहीं होती है किसी भी company में जो policy बनाई जाती है वो success नहीं गरती है आज हमने यह दो topics किये हैं अगर इन दो topics में आपको कोई बात clear कोई point clear नहीं हुआ है तो आप उसको comment section में लिख दीजिए मैं उस point को clear कर दूँगी thank you